इसी तरीके से आपको दिया कि स्मूथ टेबल है, उसमें आपका एक ब्लॉक टेबल के ऊपर रखा हुआ है और एक ब्लॉक जो है वो नीचे हैंग कर रहा है। तो इस केस में क्या होगा कि जो पार्ट आपका हैंग कर रहा है वो एक्सेलरेशन ए से नीचे जाएगा और जो ब्लॉक ऊपर रखा है वो एक्सेलरेशन ए से इधर की तरफ चलना शुरू कर देगा। और इस केस में ऊपर वाले ब्लॉक को चलना ही पड़ेगा, चाहे यहाँ पर हम चींटी क्यों ना लगा दें और यहाँ पर हम कोई पहाड़ क्यों ना रख दें, तो भी उस केस में क्या होगा, चींटी के पुल फोर्स की वजह से आपके पहाड़ को चलना पड़ेगा, क्योंकि इसके ऊपर हॉरिजॉन्टल में केवल एक फोर्स है, that is tension. याद रखिए टेबल स्मूथ है तो टेंशन कितना भी छोटा क्यों ना हो आपके ब्लॉक को एक्सेलरेट होना पड़ेगा। अगर स्ट्रिंग को इनएक्सटेंसिबल रहना है तो जिस एक्सेलरेशन से ये नीचे जाएगा उसी एक्सेलरेशन से इसको आगे की तरफ चलना पड़ेगा। इस केस में भी एक्सेलरेशन हम डायरेक्ट लिख सकते हैं और टेंशन का भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। इसके लिए हम इन दो इक्वेशंस को यूज़ करेंगे। पहली में आप देख सकते हैं कि लटकने वाले ब्लॉक पर दो फोर्सेज एक्ट कर रहे हैं, जबकि जो ब्लॉक हॉरिजॉन्टल में एक्सेलरेट कर रहा है उस पर केवल एक ही फोर्स है, that is tension. अगर इस तरीके की सिचुएशन आपको दी जाती है जिसमें कि आपको पुली पर स्ट्रिंग ऊपर की तरफ लगा के दिए जाते हैं और पूछा जाता है कितना फोर्स आपको चाहिए टू लिफ्ट द ब्लॉक, तो देखिए आप जितने भी फोर्स से रस्सी को खींच रहे हैं वही टेंशन का कॉज है। आपकी रस्सी मासलेस है, इसलिए रस्सी के इस पॉइंट पर जितना फोर्स ऊपर है उतना ही फोर्स नीचे है। तो F बराबर क्या हो जाएगा, T के बराबर, यानी रस्सी में थ्रू आउट जो टेंशन है वो F के बराबर है। अब यहाँ टेंशन T है, यहाँ टेंशन T है, तो पुली क्योंकि मासलेस ली जाती है इसलिए जितना फोर्स ऊपर है उतना ही फोर्स किधर लगेगा, नीचे। पुली पर नीचे लगेगा और ब्लॉक पर किधर लगेगा, ऊपर। तो आप अपने ब्लॉक पर टेंशन नहीं दिखाएंगे, आप अपने ब्लॉक पर टू टी टेंशन दिखाएंगे। तो इस केस में ब्लॉक को उठाने के लिए two T should equal to M G, यानी two F should equal to M G. Two F should equal to M G, तो एफ कितना हो गया, एम जी बाय टू। इसलिए force needed to lift the block कितना आएगा, एम जी बाय टू। अब हम बात करेंगे सूडो फोर्स की, जो कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि न्यूटन के लॉज को अगर हमें नॉन इनर्शियल फ्रेम में बैठ के लगाना है तो हमें सूडो फोर्स की ज़रूरत पड़ती है। ये कोई एक्चुअल फोर्स नहीं है, ये वर्चुअल फोर्स है जिसको कि हम किस डायरेक्शन में लेते हैं, opposite to that of acceleration of frame. Magnitude कितना लेते हैं, product of mass of the body and the acceleration of the non inertial frame. लेकिन इसका फ़ायदा क्या होता है, इसकी मदद से आपको चीज़ें एक्सप्लेन करना आसान हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे आपके वेज पर, ये मूवेबल वेज है आपका, वेज एक तरीके का इंक्लाइन है जो मूव कर सकता है। तो इस केस में क्या होगा आपके, अगर हम यहाँ पे एफबीडी बना के देखें तो क्या होगा यहाँ पे, आपके एफ फोर्स की वजह से मान लेते हैं सिस्टम का एक्सेलरेशन इस तरफ आएगा ए। अगर हम वेज पर बैठकर ही यानी नॉन इनर्शियल फ्रेम में सॉल्व करते हैं तो हम एम मास पर कहेंगे सूडो लगेगा इन द ऑपोजिट डायरेक्शन। इस सूडो के दो कंपोनेंट होंगे, ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा, एम ए कॉस थीटा ऊपर लगेगा और हम जानते हैं इस पर नीचे की तरफ लगेगा एम जी साइन थीटा। अगर हम ये कहते हैं कि मास एम जो है वो स्लाइड नहीं करता रिलेटिव टू वेज, तो ये तभी पॉसिबल है जब एम ए कॉस थीटा बराबर एम जी साइन थीटा के हो। यहाँ से एक्सेलरेशन कितना मिल जाएगा, जी टेन थीटा, जो कि एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, हमें याद रखना चाहिए। ये कैसे निकाला हमने, सूडो की मदद से। दूसरा पूछा है इनके बीच में जो कॉन्टैक्ट फोर्स लग रहा है, नॉर्मल ही है बट अब इसको यहाँ पे आर से रिप्रेजेंट किया है। अगर आपसे ये आर पूछा जाए कि ये आर कितना लग रहा है तो इसकी वैल्यू भी आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे, आर का वैल्यू हो जाएगा आपका M A sine theta plus M G cos theta. इसमें आप ए का वैल्यू जी टेन थीटा रख सकते हैं, तो आपको यहाँ से सॉल्व होके आर की वैल्यू मिल जाएगी, which is the contact force between block and wedge. I hope आपको ये समझ में आ गया। इसके बाद हम दूसरा केस देखते हैं कि एफ का वैल्यू ऐसा हो कि ये फ्री फॉल करे। तो अब आप एफ को इस तरफ लेके जाओगे, इस तरफ लेके जाओगे तो फ्रेम का एक्सेलरेशन इधर है तो सूडो लगेगा इधर, एम ए इधर लगेगा तो एम ए का कंपोनेंट करते हैं, ठीक है, ये थीटा है तो ये एंगल कितना होगा थीटा, इधर की तरफ कंपोनेंट होगा M A sine theta. M A sine theta किसको बैलेंस कर लेगा, आपके एम जी कॉस थीटा को। अगर एम ए साइन थीटा ने एम जी कॉस थीटा को बैलेंस कर लिया तो फिर नॉर्मल रिएक्शन लगेगा ही नहीं और आपका एक्सेलरेशन कितना आएगा, जी कॉट थीटा। तो अगर आप एक्सेलरेशन जी कॉट थीटा से इसको मूव कराओगे तो उस केस में आपका यहाँ पे नॉर्मल क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि एम ए साइन थीटा ने एम जी कॉस थीटा को बैलेंस कर लिया तो नॉर्मल की वैल्यू क्या आई, ज़ीरो। अगर हम नॉर्मल कंसिडर कर भी लें कि नॉर्मल लग रहा था तो हम लिखेंगे N A plus M A sine theta बराबर एम जी कॉस थीटा, लेकिन एम ए साइन थीटा और एम जी कॉस थीटा बराबर हैं, तो ये तभी पॉसिबल है जब एन की वैल्यू क्या हो, ज़ीरो। अगले क्वेश्चन में हमें दिया गया तीन ब्लॉक है, कनेक्ट किया है स्ट्रिंग से, फिगर की दिखाया हुआ है, पुल्ड कर रहे हैं फोर्स से। यहाँ टी थ्री का वैल्यू दिखाया हुआ है, एम वन का वैल्यू, एम टू का वैल्यू, एम थ्री का वैल्यू दिया है। एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम पूछा है और टेंशन टी वन टी टू पूछा है। तो टी थ्री यहाँ पे किसका काम कर रहा है, एक्सटर्नल फोर्स का।
एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम निकाल लेते हैं। सिस्टम पे एक्सटर्नल फोर्स है 120, सिस्टम का टोटल मास है 5 प्लस 10 प्लस 15 यानी 30, तो 120 बाय 30 कितना हो गया 4, तो 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर एक्सेलरेशन आ गया। अब अगर मैं एम टू की बात करूं तो एम टू पे टी टू टेंशन इधर है, टी वन टेंशन इधर है, और एम वन पर टी वन टेंशन इधर है, और टी वन के कारण ही इस पर एक्सेलरेशन आ रहा है, यानी टी वन बराबर M one A five into four twenty, T one आ गया ट्वेंटी, तो एम टू वाले पर पीछे की तरफ ट्वेंटी और आगे की तरफ T two, T two minus twenty बराबर M two A, M two A यानी कितना टेन इंटू फोर फोर्टी, तो टी टू का वैल्यू कितना आ गया सिक्सटी न्यूटन। तो T two sixty, T one twenty और एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम 4। फिर क्वेश्चन में हमें दिया है masses of A B C, A one K G, B three K G और C two K जी। एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम पूछा है, टेंशन इन द स्ट्रिंग पूछा है। तो देखिए यहाँ हमें क्या करना है, सबसे पहले हम एफ बी डी लगाएंगे, यहाँ इस पर नीचे की तरफ फोर्स लगाएंगे, कितना लगेगा जी साइन 60, पीछे की तरफ क्या लगेगी टेंशन, इस पर टेंशन भी नीचे लगेगी और इसका थ्री जी साइन सिक्सटी भी नीचे लगेगा, पीछे की तरफ टेंशन टी डैश लगेगा, इस पर टेंशन टी डैश इधर लगेगा और टू जी साइन थर्टी इधर लगेगा। अगर हम मान लेते हैं ये सिस्टम एक्सेलरेट कर रहा है इधर, तो ये जाएगा एक्सेलरेट इधर, क्या लिखेंगे जी साइन सिक्सटी माइनस टी बराबर वन इंटू ए, दूसरे के लिए लिखेंगे T plus three G sine sixty minus T dash बराबर थ्री ए, तीसरे के लिए लिखेंगे T dash minus two G sine thirty बराबर टू ए। अगर हम इन्हें जोड़ दें तो टी और टी, टी डैश और टी डैश सब कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा G plus three G four G, four G sine sixty, तो फोर जी साइन सिक्सटी कितना हुआ, साइन सिक्सटी होता है रूट थ्री बाई टू, तो ये हुआ two G root three minus two G sine thirty कितना हुआ जी बराबर थ्री टू और वन, तो ये कितना हो गया सिक्स ए। तो एक्सेलरेशन का वैल्यू आ गया यहाँ से, कितना आया G two root three minus one divide by six. अब जी का जो भी वैल्यू है यहाँ रख देंगे, एक्सेलरेशन मिल गया। टेंशन की वैल्यू निकालनी है तो टी कितना हो जाएगा जी साइन सिक्सटी यानी G root three by two minus G by six two root three minus one. T मिल जाएगा तो टी डैश भी हम सॉल्व करके निकाल लेंगे। टी का वैल्यू जी की वैल्यू 9.8 लेने पर आएगा कितना 4.56 न्यूटन, और टी डैश का वैल्यू, टी डैश का वैल्यू आएगा 18.52 न्यूटन।
Please like, share and subscribe my channel. Press bell icon for important notifications and update ताकि टाइमली आपको सभी इंपॉर्टेंट अपलोड्स मिलते रहें। आप हमारा ब्लॉग भी विजिट कर सकते हैं, that is questionnahibanta.blogspot.com, जहां पे आपको सभी लेक्चर्स के रिटर्न फॉर्मेट में जो नोट्स हैं वो अवेलेबल हैं और क्वेश्चंस के सोल्यूशन अवेलेबल हैं। आपको कोई सजेशन है तो आप मुझे मेल कर सकते हैं, मेरा मेल आईडी यहाँ दिया हुआ है। फेसबुक पेज और इंस्टा पे आप tips of the day के लिए ज्वाइन कर सकते हैं।